Hello fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज मैं आपके लिए Thai BL drama star in my mind के Episode-6 का Part-1 लेकर आई हूँ और अगर अभी तक आपने बाकी के एपिसोड्स नहीं देखे तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, please do check it out. जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि निया किलेन से पूछता है कि उसके दिल में वो है या नहीं, और किलेन इस बात का जवाब निया को किस करके देता है। मन में कई सारी कंफ्यूजन चलने की वजह से आखिरकार निया टूट जाता है और किलेन से वो सारी बातें कहने लगता है जो लंबे समय से उसके मन में चल रही होती है। निया रोते हुए किलेन से कहता है कि उसे पता भी नहीं होगा कि वो किलेन की वजह से कितनी बार हर्ट हो चुका है, उसे कभी भी कुछ भी पता नहीं होता है। उसने जितनी बार भी किलेन को भुलाने की कोशिश की है वो उतना ही उससे प्यार करते गया है। आगे निया कहता है कि उसकी फीलिंग्स कोई खिलौना नहीं है जिसे वो जब चाहे खेले और फेंक दे और अगर मन किया तो किसी और को दे दे। किलेन निया को गले लगाकर कहता है कि वो अपने दिल का दरवाज़ा उसके अलावा किसी को लिए भी ना खोले। निया गुस्से में किलेन को खुद से दूर करता है और कहता है कि वो कभी भी किसी के लिए भी अपने दिल का दरवाज़ा नहीं खोलता है, लेकिन अब वो किलेन के बिना अपनी ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रहा है। किलेन कुछ कहने ही वाला होता है कि उससे पहले निया किलेन से कहता है कि वो बहुत लंबे समय से उससे प्यार करता आया है, उसे तो ये तक नहीं याद है कि किलेन के लिए उसका प्यार कब शुरू हुआ था। इसलिए निया किलेन से अपनी फीलिंग्स के बारे में सोचने के लिए वक्त मांगता है और वहाँ से चला जाता है। निया फा के अपार्टमेंट जाता है। निया को चुप चुप देखकर फा को समझ में आ जाता है कि निया अपसेट है, पर वो उससे कुछ भी नहीं पूछता है क्योंकि वो जानता है कि कुछ समय के बाद निया उसे खुद बता देगा कि उसे कौन सी बात सता रही है। और यही होता है। कुछ मिनट शांत रहने के बाद निया फा को बताता है कि किलेन भी उसे पसंद करता है और उसने उसे अपना दिल किसी और को ना देने के लिए कहा है। ये सुनकर फा उतना सरप्राइज नहीं होता है क्योंकि कहीं ना कहीं उसे भी पता होता है कि किलेन भी निया को पसंद करता है। किलेन की बुराई करते हुए निया कहता है कि वो बहुत ही सेल्फिश है। कल ही उसने उसे टाइफून को डेट करने के लिए कहा था और आज वो कुछ और बोल रहा है। उसे लगता है कि इस दुनिया में सभी लोग उसके खिलौने हैं, वो जिसे चाहे उसे कपल बना सकता है, जो चाहे वो कर सकता है। फा निया से पूछता है कि वो जो इतनी सारी किलेन की बुराई कर रहा है, क्या उसने किलेन से ये सारी बातें कही? निया कहता है कि उसने किलेन से ये सब तो नहीं कहा, पर फिर भी उसने किलेन से अपना बदला ले लिया है। उसने उससे वक्त मांगा है अपनी फीलिंग्स के बारे में सोचने के लिए और उसे लगता है कि तब तक वो किलेन को भूल भी जाएगा। ये सुनकर फा हंसता है और पूछता है कि क्या उसने सच में किलेन से ये सब कहा है और किलेन को भूलने के लिए निया को कितना वक्त चाहिए होगा। लेकिन ये बात निया भी अच्छे से जानता है कि वो किलेन को कभी भी भूल नहीं सकता। दूसरी ओर किलेन भी अपने अपार्टमेंट जाता है और निया को कॉल करने के बारे में सोचता है, पर फिर वो अपना इरादा बदल देता है और ड्रॉर से एक ब्रेसलेट निकालता है जिस पर निया का नाम लिखा होता है। किलेन उस ब्रेसलेट को देखते हुए कहता है कि वो एक बार फिर से लेट हो गया, वो हमेशा एक कदम पीछे ही रहता है।
अगली सुबह निया अपने कमरे में सोया हुआ होता है जब उसे कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं। बाहर चेक करने पर उसे नए और पोंग मिलते हैं जो फा के कहने पर निया को चेक करने आए होते हैं। पोंग निया को दलिया खाने के लिए कहता है जो उसने उसके लिए लाया था। निया दलिया खाने जाने ही वाला होता है कि नए और पोंग भाग कर उसके पास जाते हैं और उससे पूछते हैं कि उसने कल रात को क्या किया। नए और पोंग ऐसा प्रिटेंड करते हैं जैसे वो लोग जानते हैं कि निया ने कल रात को क्या किया, इसलिए ना चाहते हुए भी निया को बताना पड़ता है कि उसने और किलेन ने एक दूसरे को किस किया। ये सुनकर नए और पोंग शॉक्ड हो जाते हैं और उनके एक्सप्रेशन देखकर निया को समझ में आ जाता है कि उसके दोस्तों ने उससे बात निकलवाने के लिए उससे झूठ बोला है। नए निया से पूछता है कि कहीं उसने किससे ज़्यादा कुछ तो नहीं किया। निया नए के सर पर मारते हुए कहता है कि वो नशे में था इसलिए उसने किलेन को किस किया, उनके बीच कुछ भी नहीं हुआ है। तभी निया के पास नियोल का मैसेज आता है। नियोल उसे किलेन की तबीयत खराब होने वाली बात बताता है और निया से फेवर मांगता है कि क्या वो किलेन को जाकर चेक कर सकता है, क्योंकि किसी काम में बिजी होने की वजह से वो किलेन को चेक करने नहीं जा सकता है। निया नियोल की मदद करने के लिए मान जाता है। वो नए और पोंग को वहीं पर रुकने के लिए बोलकर किलेन के घर जाने के लिए रेडी होने लगता है। इसी बीच नए निया को छेड़ता है कि कल रात उन दोनों ने एक दूसरे को किस किया और आज वो उसके घर भी जा रहा है, पर निया उसे इग्नोर करके किलेन से मिलने चला जाता है। रिसेप्शनिस्ट के पास से किलेन के घर की चाबी लेकर वो उसके घर के अंदर जाता है। किलेन को गीले बालों के साथ बाहर ठंड में खड़े देखकर निया सोचता है कि उसकी तबीयत खराब है तो उसे ऐसे बाहर खड़ा नहीं होना चाहिए था। निया को वहां पर देखकर किलेन चौंक जाता है और उसे पूछता है कि वो यहाँ क्या कर रहा है। किलेन उसे बताता है कि नियोल ने उसे यहाँ आकर उसे चेक करने के लिए कहा है। किलेन कहता है कि अब वो ठीक है, उसका बस सर दर्द कर रहा था इसलिए वो निया को यहाँ से जाने के लिए बोलता है क्योंकि वो उसे परेशान नहीं करना चाहता। पर निया कुछ बोले बिना किलेन के लिए सूप गर्म करता है और उसे खाने के लिए कहता है ताकि उसके बाद किलेन अपनी दवा ले सके। किलेन चुपचाप निया की बात मानकर खाना शुरू कर देता है। निया किलेन से पूछता है कि उसकी तबीयत कैसे ख़राब हो गई, वो बिल्कुल भी अपना ख्याल नहीं रखता है, लोगों को इसकी चिंता होती है। जिस पर किलेन निया से पूछता है कि क्या उसे भी उसकी चिंता है, पर निया को कुछ भी बोलता ना देख किलेन को लगता है कि वो उसे परेशान कर रहा है, इसलिए किलेन निया से माफ़ी मांगता है और कहता है कि अगर वो जाना चाहे तो वो जा सकता है। किलेन को उसे बार बार जाने के लिए कहता देख निया कहता है कि उसे आए पाँच मिनट भी नहीं हुए हैं और उसने उसे दो बार जाने के लिए कह दिया। किलेन फिर से निया से सॉरी बोलता है। किलेन के सॉरी से इरिटेट होकर निया कहता है कि वो सॉरी के अलावा भी कुछ और बोल सकता है, जिस पर किलेन फाइनली अपनी दिल की बात बोलता है कि वो नहीं चाहता है कि निया कहीं भी जाए और वो निया से प्रॉमिस करता है कि अगली बार वो उसे उसकी टेंशन नहीं देगा।
निया किलेन से पूछता है कि तबीयत खराब होने के बाद भी उसने शावर क्यों ली और तो और वो इस मौसम में बाहर क्यों गया। किलेन थोड़ा सा कंफ्यूज होकर पूछता है कि क्या उसे गीले बालों के साथ बाहर नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि उसे इस बारे में पता नहीं था। उसने उसे पहले ही बताया है कि वो इतना भी स्मार्ट नहीं है। ये सुनकर निया को कल रात वाली बात याद आ जाती है, जब किलेन ने निया से कहा था कि प्यार के मामले में वो बिल्कुल भी बेवकूफ़ है, प्यार के बारे में उसे कुछ भी नहीं पता है। निया किलेन के बगल में बैठकर किलेन से कहता है कि उसके पास सिर्फ 10 मिनट है, वो जो चाहे उसे कह सकता है। पर किलेन निया से बात करने से पहले नियोल से बात करने की बात करता है, क्योंकि वो नहीं चाहता है कि उसके मुंह से कुछ भी ऐसी वैसी बात निकल जाए। परेशान होकर निया किलेन से किसी और के बारे में ना सोचकर सिर्फ अपनी बात करने के लिए कहता है। किलेन फाइनली निया को अपने और जिया के बारे में बताता है कि उसका और जिया का ब्रेकअप इलेवेंथ क्लास में ही हो गया था। निया को शक होता है कि उन दोनों के ब्रेकअप का कारण शायद वो है। किलेन कहता है कि हाँ ये सच है कि उनके ब्रेकअप का कारण वो है, पर उसमें उसकी कोई भी गलती नहीं है। उसने तो उसे बस ये एहसास दिलाया है कि वो उसके लिए क्या फील करता है। भले उसे ये चीज़ समझने में लेट हो गई, लेकिन कम से कम उसे पता तो चला कि वो निया के लिए क्या फील करता है। आगे किलेन जिया के बारे में बताता है कि जिया उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, वो लोग एक साथ पले बड़े हैं, इसलिए उसकी माँ ने जिया का ख्याल रखने के लिए कहा था। लेकिन उसने और जिया ने एक दूसरे के केयर को गलत समझ लिया। उन्हें लगा कि एक दूसरे का ख्याल रखने के लिए उन्हें एक साथ होना होगा। भले ही उन्होंने एक दूसरे से ब्रेकअप कर लिया है, लेकिन आज भी वो लोग एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। आगे किलेन कहता है कि वो निया ही है जिसकी वजह से उसे पता चल सका है कि आखिर उसका दिल किसे चाहता है। निया किलेन से पूछता है कि उसे इस बात का एहसास कब हुआ, पर इस बात का जवाब देने के बजाय किलेन निया को अपने फ्लावर्स को पानी देने के लिए कहता है, क्योंकि बीमार होने की वजह से उसने अपने फ्लावर्स को पानी नहीं दिया था। किलेन की बातें सुनकर निया कंफ्यूज होता है कि अभी तो वो लोग कुछ और बातें कर रहे थे, फिर अचानक से किलेन ने फ्लावर्स की बातें क्यों शुरू कर दी। पर फिर भी निया फ्लावर्स में पानी डालने जाता है। सनफ्लावर पोट की तरफ इशारा करते हुए निया किलेन से पूछता है कि क्या उसे इसी पोट में पानी डालना है, जिस पर किलेन कहता है कि उसके पास इसके अलावा और कोई भी फ्लावर पोट नहीं है। पानी डालने के बाद निया किलेन से कहता है कि उसे उसके और जिया के बीच का रिलेशनशिप कुछ समझ में नहीं आ रहा है, क्या वो लोग सच में सिर्फ अच्छे दोस्त हैं? किलेन कहता है कि हाँ, वो और जिया बहुत अच्छे दोस्त हैं। जब भी जिया को किसी चीज़ की ज़रूरत होती है तो वो सबसे पहले उसके पास आती है और वो भी ज़रूरत पड़ने पर सबसे पहले जिया के पास जाता है। वो लोग बचपन से साथ में रहे, इसलिए वो लोग एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हैं और समझते हैं। किलेन की बातें सुनकर निया से पूछता है कि अगर वो किसी को डेट करता है तो क्या उसका पार्टनर इस बात को एक्सेप्ट कर पाएगा कि उसका पार्टनर उसके बजाय किसी और का ख्याल रखने के लिए समय निकाल रहा है, जिस पर किलेन कहता है कि उन्हें किसी तरह की एडजस्टमेंट करनी होगी। निया को समझ में नहीं आता है कि इन सब में आखिर एडजस्टमेंट करेगा कौन। इससे पहले कि किलेन इस बात का जवाब देता है, उसके पास जिया का कॉल आता है, जिससे हमें पता चलता है कि जिया किसी प्रॉब्लम में है।
किलेन घबराकर बिना सोचे समझे वहाँ से जाने वाला होता है कि निया उसे रोक कर पूछता है कि वो कहाँ जा रहा है। किलेन उसे बताता है कि वो जिया के पास जा रहा है। निया भी उसके साथ चलने की बात करता पर किलेन उसे जाने से मना कर देता है। किलेन को इस तरह जिया के लिए परेशान होता देख और उससे बातें छुपाता देख निया को लगता है कि उसका और जिया का कभी ब्रेकअप हुआ ही नहीं है। अगर उसके दोस्त नए और पोंग इस सिचुएशन में होते तो वो कभी भी इस तरह से रिएक्ट नहीं करता जैसे वो जिया के लिए कर रहा है। और अगर उनके रिलेशनशिप में किसी को एडजस्टमेंट करना पड़ेगा तो वो जानता है कि ये एडजस्टमेंट निया को ही करना पड़ेगा। किलेन को समझ में नहीं आता है कि वो निया को अपनी बात कैसे समझाए। किलेन को कुछ भी बोलता ना देखकर निया फ्रस्ट्रेट हो जाता है और किलेन को कुछ तो बोलने के लिए कहता है। किलेन की चुप्पी से तंग आकर निया किलेन को उसमें और जिया में से किसी एक को चुनने के लिए कहता है। किलेन निया को समझाने वाला होता है कि जिया का दोबारा मैसेज आ जाता है, इसलिए वो निया को उसका यहीं वेट करने के लिए कहता है। वापस आने के बाद वो लोग अपनी बात पूरी करेंगे और फिर किलेन वहाँ से चला जाता है। किलेन को उसे अकेला छोड़कर जिया के पास जाता देख निया बहुत अपसेट होता है और सोफे पर बैठकर रोने लगता है। और ये एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और comment कीजिएगा और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.